Hello everyone, welcome to my channel PK Commerce study. कैसे हैं आप लोग फ्रेंड्स? आशा करती हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए मैं security analysis and portfolio management का एक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आई हूँ, जो कि आप लोग एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो आज का क्वेश्चन है portfolio prabandh kya hai, इसके बारे में हम लोग पूरा डीप में समझेंगे, इसके अर्थ, उद्देश्य, विशेषता और प्रकार के बारे में। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल पर विजिट किए तो सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक जरूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोग को मिल जाएगा फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो को आगे मैं बढ़ाती हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी यहाँ पे देख रहे हैं, portfolio प्रबंधन यानी कि पोर्टफोलियो और प्रबंधन दो शब्दों के मेल से बना हुआ है। पोर्टफोलियो और प्रबंधन ये दोनों के मेल से बना हुआ है। तो portfolio प्रबंधन एक निवेश नीति को बढ़ावा देने और निवेश करने की एक प्रक्रिया है। यानी कि प्रबंधन से आशय हम लोग बहुत बार प्रबंधन के मीनिंग को समझ चुके हैं कि प्रबंधन क्या होता है, किसी चीज़ को मैनेज करके किसी चीज़ को करना, जोखिम को कम करते हुए किस तरह से अपने कार्यों को प्रबंधित तरीके से करना, उसी प्रबंधन कहा जाता है। लेकिन पोर्टफोलियो का यहाँ मीनिंग दूसरा होता है, जो जोखिम को कम करती है। पोर्टफोलियो से ऐसा यह होता है कि निवेशक जो होते हैं अपनी रिस्क को कम करते हुए अपने निवेश को सुनिश्चित करते हैं और निवेश करने के लिए उन्हें प्रोत्साहित किया जाता है। और जो निवेश पर रिटर्न के मुख्य रूप से करती है, इसमें विभिन्न वित्तीय निवेशक जो होते हैं, बाजार के सलाहकारों और निवेशक के वित्तीय लक्ष्य और जोखिम सहनशीलता की गहन समझ शामिल होता है। यानी कि पोर्टफोलियो प्रबंधन एक निवेश नीति को बढ़ावा देने के लिए किया जाता है और जो निवेश की प्रक्रिया होती है, जोखिम को यानी कि जो रिस्क होता है निवेशकों के बीच में, वे सभी को कम करने के लिए पोर्टफोलियो मैनेजमेंट किया जाता है। और पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में निवेश पर जो रिटर्न्स प्राप्त होता है उसका मुख्य रूप के रूप में कार्य करता है। इसमें विभिन्न वित्तीय निवेशक जो होते हैं, बाजार के सलाहकारों और निवेशकों के वित्तीय लक्ष्यों और जोखिम को सहनशीलता से गहन समझ को शामिल किया जाता है। उदाहरण के लिए जैसे ब्रोकर के रूप में एलिस ब्लू एक निवेशक को एक पोर्टफोलियो बनाने में सहायता प्रदान करता है। यानी कि निवेश करने के लिए निवेशकों को प्रोत्साहित किया जाता है। उन लोगों के पास अगर पैसे नहीं होते हैं, निवेश करने के लिए हिचकिचाते हैं, तो उन्हें सहायता प्रदान किया जाता है पोर्टफोलियो बनाने के लिए।
तो जो उनके निवेश और जोखिम प्रोफाइल के ढांचे होते हैं, इसके अलावा जोखिम और पूर्ति के बीच का संतुलन बनाने के लिए जोखिम और पूरक के रूप में परिसंपत्तियों का उल्लेख भी शामिल किया जाता है। यानी कि जोखिम कब आता है? जोखिम जब जो चीज़ की आवश्यकता होती है और आवश्यकता के अनुसार हम लोग नहीं करते हैं तो हमें रिस्क उठाना पड़ता है। तो किस तरह से निवेश करें कि हमें किसी तरह का जोखिम का सामना ना करना पड़े और पूर्ति में भी संतुलन बना रहे। तो इस तरह से जोखिम का, जोखिम और पूरक के रूप में परिसंपत्तियों का उल्लेख शामिल किया जाता है। उदाहरण के लिए एक पोर्टफोलियो में एक पोर्टफोलियो बैंड कैश और समकक्ष और पोर्टफोलियो का मिश्रण शामिल होता है, जिसके प्रत्येक में जोखिम और रिटर्न के अलग स्तर होता है। निम्न परिसंपत्तियों का संयोजन निवेशकों के निवेश क्षितिज, वित्तीय निवेश और जोखिम सहनशीलता के आधार पर तय किया जाता है। चलिए आगे अब हम लोग समझते हैं portfolio प्रबंधन का उद्देश्य। पोर्टफोलियो को प्रोजेक्ट के नाम से भी जाना जाता है फ्रेंड्स। तो प्रोजेक्ट प्रबंधन का उद्देश्य क्या होता है? portfolio प्रबंधन एक मुख्य उद्देश्य कंपनी को अपने निवेश से जोखिम को कम करने के लिए अपने निवेश के मुख्य रिटर्न्स प्राप्त करने में मदद करता है। यानी कि जो portfolio प्रबंधन का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, यानी कि पोर्टफोलियो के द्वारा जो मैनेजमेंट किया जाता है उसका मेन मोटिव क्या होता है, कंपनी में जो भी निवेश किया जा रहा है उसके जोखिम को कम करना और जो इन्वेस्ट यानी कि निवेश किया जा रहा है उससे रिटर्न ज़्यादा से ज़्यादा प्राप्त करने में मदद करता है। यहाँ पोर्टफोलियो के प्रबंधन के लिए कुछ अन्य उद्देश्य भी दिए गए हैं जिनके बारे में आपको जानना आवश्यक हो जाता है। जैसे यहाँ आता है इंस्टीट्यूट ग्रोथ, यानी कि इंस्टीट्यूट का ग्रोथ किस तरह से करना। जैसे कि मुख्य इंस्टीट्यूट में से एक लंबी अवधि में इन्वेस्टमेंट फर्म की तलाश की जाती है या संयुक्त राज्य अमेरिका में राष्ट्रमंडल में निवेश के माध्यम से प्राप्त किया जाता है। यानी कि कोई इंस्टीट्यूट चलाया जा रहा है, उसमें से मुख्य इंस्टीट्यूट में एक लंबी अवधि के लिए इन्वेस्टमेंट फर्म किया जा रहा है, तो फिर उस वो इस तरह का निवेश कहाँ पे किया जाता है, तो यह संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रमंडल में निवेश करके प्राप्त किया जाता है। सेकंड नंबर उद्देश्य क्या आता है पोर्टफोलियो का, निवेश संरक्षण, यानी कि जो इन्वेस्टमेंट होता है उसको किस तरह से संरक्षित किया जाना है, सिक्योर किया जाना है। इस इनमें जो मूल निवेश राशि का संरक्षण शामिल है, जो मुख्य रूप से पोर्टफोलियो के एक हिस्से को कम जोखिम वाली परिसंपत्तियों में निवेश द्वारा प्राप्त किया जाता है। यानी कि यहाँ पे इस तरह से सिक्योर किया जाता है कि जो पोर्टफोलियो के हिस्से में कम जोखिम होता है वैसे ही संपत्तियों का निवेश किया जाता है, वहाँ से लाभ को प्राप्त किया जाता है, अपने रिटर्न्स को प्राप्त किया जाता है।
थर्ड नंबर पॉइंट आता है नियमित आय, यानी कि कंटिन्यूअसली जो इनकम प्राप्त होता है, तो इसका ये भी उद्देश्य होता है कि नियमित आय सामान्य वाले अल्पावधि के लिए स्टॉक अर्जित बैंड में निवेश किया जा सकता है। यानी कि कम समय के लिए जो व्यवसाय किया जा रहा है वैसे में पोर्टफोलियो अपना नियमित रूप से आय को प्राप्त करता और स्टॉक अर्जित करता है। उसके बाद आता है तरलता यानी लिक्विडिटी। बंदरगाह को इस तरह से डिजाइन किया जाना चाहिए कि आवश्यकता पर इसे तुरंत नुकसान में बदल दिया जाए। यानी कि यहाँ पे तरलता से लिक्विडिटी से बताया गया है कि बंदरगाह में इस तरह का डिज़ाइन किया जाता है, बंदरगाह को इस तरह से डिज़ाइन करना है कि आवश्यकता पड़ने पर तुरंत इसे नुकसान में बदल दिया जाए। नेक्स्ट पॉइंट आता है कर सैलून, यानी कि टैक्स के रूप में जो सैलून खोला जाता है, इस तरह से बनाए गए प्लांट में कर पश्चात रिटर्न मुख्य रूप से हो सकते हैं। यानी कि जहाँ पे हम लोग टैक्स दे रहे हैं और टैक्स सैलून खोला गया है तो वहाँ पे हमें टैक्स देना पड़ता है, वहाँ पर रहने का रेंट किराया देना पड़ता है, तो इस तरह से हमारा रिटर्न भी प्राप्त हो जाता है। portfolio प्रबंधन की विशेषताएं, अब आगे हम लोग समझेंगे क्या portfolio प्रबंधन की विशेषताएं। विविधता, जोखिम को कम करने के लिए विभिन्न शास्त्रीय संगीत में निवेश को बढ़ावा देना होता है। यानी कि जोखिम को कम करने के लिए विभिन्न शास्त्रीय संगीत में निवेश को बढ़ावा दिया जाता है ताकि portfolio प्रबंधन अच्छे से बना रहे। नेक्स्ट पॉइंट आता है निवेशक। जो निवेशक के लक्ष्य होते हैं, जोखिम को सहनशीलता के आधार पर पोर्टफोलियो के प्रत्येक वर्ग का अनुपात निर्धारित किया जाता है। यानी कि जो निवेशक होते हैं उनका एक गोल भी निर्धारित किया जाता है और क्या-क्या जोखिम सहन करना है, ये सभी के आधार पर पोर्टफोलियो में प्रत्येक वर्ग का रेशियो निर्धारित कर दिया जाता है। नेक्स्ट आता है नियमित समीक्षा करना, यानी कि रेगुलर इसका समीक्षा किया जाता है या निवेशकों के लिए पोर्टफोलियो के नियमित रूप से समीक्षा और पुनर्संतुलन करना सुनिश्चित हो जाता है। यानी कि नियमित रूप से जो निवेश कर रहा है पोर्टफोलियो में तो ये संतुलन बनाकर ही कार्य को करता है। नेक्स्ट आता है जोखिम प्रबंधन। किस तरह का जोखिम होने वाला है इसका प्रबंधन बाजार में पहले से कर लिया जाता है। बाजार की उछाल का कारण नुकसान को कम करने के लिए जोखिम को लागू करना होता है। आगे अब हम लोग समझेंगे पोर्टफोलियो के प्रकार।
portfolio का प्रकार में पहला पॉइंट आता है सक्रिय प्रबंधन, यानी कि सक्रिय यानी कि एक्टिव portfolio प्रबंधन का मुख्य लक्ष्य जो होता है रिटर्न प्राप्त करना होता है और इसलिए निवेश का एक बड़ा हिस्सा प्रतिभूतियों में है। और यानी कि ज़्यादातर आदमी क्या करता है, जो व्यापारी होते हैं, बिजनेसमैन बड़े-बड़े होते हैं, वे ज़्यादातर प्रतिभूतियों में निवेश करते हैं, शेयर बाज़ार में अपना प्रतिभूति लगाते हैं, सिक्योरिटी एक्सचेंज करते हैं। पैसों का मुख्य साधन कम कीमत वाली कंपनी के शेयर खरीद कर उनके बाजार मूल्य में बढ़ोतरी पर उन्हें बेचना होता है, यानी कि एक्टिव प्रबंधन किया जाता है। सेकेंड नंबर पॉइंट आता है अंतिम कार्यान्वयन प्रबंधन। इस प्रकार के portfolio प्रबंधन बाजार के रुझानों का अधिग्रहण करता है, यानी कि जो अंतिम कार्यान्वयन प्रबंधन किया जाता है उसमें portfolio प्रबंधन बाजार होते हैं, उसमें जो भी रुझान देखने को मिलता है उसे अधिग्रहण किया जाता है और रिटर्न जमा किया जाता है। अधिकांश प्रबंधक जो होते हैं निवेशकों में निवेश करते हैं, इन्वेस्टरों के पास ही निवेश करते हैं जो स्थिर लेकिन स्थापत्य रिटर्न प्रदान करते हैं, जिससे निवेशक को लाभ होता है यदि निवेशक यदि वे निवेश बनाए रखते हैं। यानी कि अंतिम कार्यान्वयन के रूप में क्या किया जाता है, portfolio प्रबंधन के बाजार के जो रुझान होते हैं, जो नुकसान पहुंचता है उसके रिटर्न्स को जमा किया जाता है और जो प्रबंधक निवेशक के रूप में निवेश करते हैं उसे स्थिर बनाए रखते हैं और रिटर्न्स को देते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है विवेकाधीन प्रबंधन। विवेकाधीन portfolio प्रबंधन निवेशक के धन को अपनी पसंद की हुई किसी भी संपत्ति में निवेश कर सकते हैं, यानी कि एक विवेक के रूप में, यानी शांतिपूर्ण तरीके से वो सोच समझकर जो चीज़ उसे पसंद होता है, जो संपत्ति, उसी पे वो निवेश करता है। और निवेश करने से पहले portfolio प्रबंधन उद्यम के जोखिम उठाने की क्षमता और वित्तीय लक्ष्य पर विचार करता है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आप लोग अच्छे से पोर्टफोलियो के मीनिंग डिफिनेशंस को अच्छे से समझे। तो आज के लिए इतना ही, thank you.